भारत के उन्तीसवे राज्य के रूप में तेलंगाना की स्थापना हुई पुलिस वाले को सजा को इसे महिलाओं के साथ अच्छा बरताव करना नहीं आता ऐसे लोगों को सजा मिलनी ही चाहिए पुलिस वाले को सजा इसे कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए पुलिस वाले को सजा इसे फांसी पे चड़ादो कौन है ये आदमी इसका एरिया कौन सा है क्या इसे वेक्तिगत मामले में फसाया गया है या फिर ये खुद गल्ती करके फसाया है ये कहां पर रहता है इन सारी बातों की जानकारी कोर्ट में पेश करने के लिए एक स्पेशल आफिसर को न्यूक्त किया जाए सर उसके तालुका और डिटेल्स के फाइल है सर वहां की पबलिक को यहां बुला ले क्या नहीं रहने दो हम खुद पबलिक से जाकर मिलते हैं जबसे वो हमारे कॉलेज में आये हमारी रेगिंग बंद हो गोई वो बहुत अच्छे है सूपाफ है मैं भीक मांगा करता था सर आज उनकी वज़े से मैं स्कूल जा पा रहा हूँ वो भगवान है सर बेटा बेटी ने छोड़ दिया तो मैं रास्ते पर आ गया था तब वो हर महीने हमें कुछ पैसे दे कर जाते थे वो महान आदमी है सर उनकी जिंदगी में बीवी बच्चे घर परिवार का कोई महत नहीं है सर सब कुछ उनका पुलिस टेशन है उनका मेरा परिचय सिर्फ एक दिन का ही है सर लेकिन मैं अपनी पूरी जिंदगी उन्हें भूल नहीं सकता क्रिमिनल्स को छोड़के अच्छे आदमी को आपने अरेश्ट किया सर सब बंद करवादेंगे सुनिए जी सुनिए ना उठ जाएए ये रही आपके कॉफी आरे आप कप उठेंगे और कप तयार होंगे एक शादी में हमें काकिनड़ा जाना आपको बताया था मैंने नहीं होगा इंद्रा तुम चली जाओ मुझे वैजाक जाना है नहीं होगा, वो लोग इतने सालों से हमें बुला रहे हैं और हम एक बार भी नहीं गए हैं, अगर इस बार भी हम नहीं जा पाए, तो उन्हें बहुत बुरा लगेगा मेरे लिए वैजाक जाना बहुत ज़रूरी है, एक इंपॉर्टेंट परसन से मिलना है, बताया ना ए, तुम्हारे पापा हमारे साथ नहीं आ रहे हैं, उन्हें हमसे भी इंपॉर्टेंट काम है कह रहे हैं, अब तुम्हें नहीं करो डैडी डैडी, आप भी हमारे साथ जलिए ला राडी नहीं जा पाऊंगा प्लीज डारी, हम सबने मिलकर ये प्लान बनाया था ना मैं सच में नहीं जा पौँगा बेटी, प्लीज इस बार तुम लोग मुझे माफ कर दो अच्छा ठीक है डारी, मेरे पास एक बहुत अच्छा प्लान है आप पहले हम सबको अपनी साथ लेकर चलिए, उसके बाद हमारे साथ मिलकर ट्रिप को इन्जॉई कीजिए, ठीक है? प्लीज डारी, एक बार चलिए ना प्लीज डारी, प्लीज डारी आप इनसे मिलने के लिए वाइजाइक चाह रहे हो? हमारे वाइजाइक पहुशने तक आप हमें इसके बारे में कुछ बताईए ना उसकी फाइल को चलिए से क्लोस कीजिए और ट्रिप इन्जॉई कीजिए एक बात जान लो, अगर तुम लोग उसके बारे में सब कुछ सुनना चाहोगे तो ठीक है नहीं तो तुम लोग को काकी नाड़ा में उतरकर सीधा वैजाग चला जाओंगा मैं ठीक है, हम उसके बारे में सुनने को तयान है अपने अपने गाउं का दाम बताओ गुंटुरो सर, गोदाडा सर, ओंगुल सर, राजमाडरी सर तुम्हारा गाउं कौन सा है? सब मेरी बात पर गौर कीजिए, तुम सब लोगों की महनत और दुप देखकर और तुम लोगों पर भरोसा करके तुम्हारी जमीन जिस पर सिर्फ तुम्हारा ही हक होना चाहिए मैं कोट से लड़कर वो वापस दिलवा रही हूँ अब तुम लोग भी बहुत महनत करो और अपने बच्चों का भविश्य सफल करो यही यहां के हर इंसान का लक्ष होना चाहिए उसे मारो लक्षमी ने इतने दिनों से आपके कबजे में जो जगह थी वो लोगों में बाट दी और डॉकुमेंट्स भी लोगों के नाम करवा दिये आप ऐसे ही चुप बैठे रहेंगे तो वो अपने कदम बढ़ाती ही चली जाएगी जो हमें भार ही पड़ सकता है उनके लोग हमें मार मार के भगा रहे हैं अपने दिनों से कुलाड़ी और कोईते से जमीन खोधते आ रहे हो उसी कोईते और कुलाडी को हथ्यार बनाकर उन गुंडे को सबक सिभाओ उन्हीं अन्दाज़ा होना चाहिए कि तुम लोग कौन हो और क्या करने की शमता रखते हो उन लोगों को तुम्हारा खौफ होना चाहिए अब जाओ और उन्हें दिखा दू मालिक अब हमें क्या करना चाहिए छोटे सांप को भी खत्म कर देना चाहिए नहीं तो वो भी डस सकता है ड्राइवर ड्राइवर कहां चाला गया ड्राइवर ड्राइवर प्राइवर विस्टू प्राइवर विस्टू उठ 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 चल उठ उठ जा उठ जा कम ओन कम आज पिछले साथ दिनों से तुमने कुछ नहीं खाया ऐसा कैसे चलेगा बेटा अगर तुम कुछ नहीं खाओगे तो क्या तुम्हारी माँ वापस आ जाएंगी तुम्हारी मा को जिसने मारा है ऐसे लोगों की तादाद हमारे समाज में बहुत जादा है तुम किन-किन लोगों को मारोगे और कब तक ऐसे जेल आते रहोगे मेरी बात नहीं समझे न ये पुलिस की इनिफॉर्म पहन लो तुम अभिमाने और सहसी बनोगे तो तुम्हारा नाम जरूर मशूर होगा। तुम्हें देखकर लोग सोचेंगे कि मुझे भी ऐसा ही बनना चाहिए। तुम रहो या फिर ना रहो। लेकिन तुम्हारी बाते लोगों के अंदर जीवित रहनी चाहिए। सिर्फ अफसोस करके अपने सर पे मारने से कुछ नहीं होगा। और ना ही मुझे पे ता देने से। अबे बेटों जो मैं कहता हूँ से गोर से सुनो। मैं मरने से पहले राजनीती में अपने परिवार के लोगों को देखना चाहता। कि भाई कहा है। आ रहे है सर। अध्यक्षिए। सौरी सर। हाई कमांड ने आपको टिकेट देने से मनाय कर दिया है। क्या है। क्या है यह। अपने बाप की ख्वाइश मैं कैसे पूरी करूंगा। तुमने टिकट पानी की बहुत कोशिश की। लेकिन हाई कमांड ने तुम्हें सीधा सीधा इंकार कर दिया। और तुम्हारी टिकेट अपोजीशन को दे दी। अपोजीशन वाला ही नहीं रहा तो। चौक क्यू रहो। यही तो है राजनीती। थैंक यू, थैंक यूू। मेरे बाप की एक छोटी सी इक्षा थी कि मेरा भाई पॉलिटीशन बने करोडों रुपए पार्टी फंड में देकर मेरा भाई टिकट पाने की कोशिश कर रहा है। लेकिन तुम इतने मशूर हो कि भाई की जगद तुम्हें टिकट दिया जा रहा है। मैं नहीं रहा, तो पॉलिटीक्स खत्म नहीं हो जाएगी। अगर मुझे कुछ हो जाता है, तो उसके बाद मेरा भाई है। अगर मेरा चोटा भाई नहीं रहा, तो मेरा दामाद है। अगर मेरा दामाद नहीं रहा, तो भी मेरा चोटा दामाद पॉलिटीक्स करेगा। तुम्हें क्यों जिन्दा छोड़ा तुम्हें पता है। ताकि तुम खुद मेरे भाई को टिकट दिलाने की सिफारिश कर सको। करोगे सिफारिश, जरूर करोगे। । येल बहीडे हाँ, ठीक है, ओके देखता हूँ, हाँ समझ गया, ओके, छी छी, कैसे कैसे गुंडे शहर में आकर बस कहे है, लोकल पॉलिटिक्स का हिस्सा बन कर लोगों को शांती से रहने भी नहीं देते, जब तक मैं ऐसे लोगों को शहर से निकाल भगा नहीं देता, मुझे शांती नही मिले की, अब ऐसा टाइम कब आएगा, ये तो उपरवाला ही जानता है, किसी भी परिस्थिती में उस पूलिस ऑफिसर के बारे में, किसी को पता नहीं चलना चाहिए, समहल के उसे फॉलो करना, अंडर्स्टूट, येस सर, ये रुख जाओ, क्यों रहे, तुम लोग वापस आई गए, आपके अलावा और हमारा आस्रा कहां है भाई, अकल ठीक आने आ गई, चला लेट्स डांज, ये रुख जाओ दे, बहुत वक्त हो गया है, चला बड्डे केक काटते हैं, ला रे चाकू तो दे, ये कैसा चाकू है, अरे औरिजनल चाकू दे, येला भाई, काट दो, ये हुई ना बात, रुखो भाईया, हमारी बहन आरे, वो कौन है, नहीं है, गाउं से आई है भाई फीगर देखके पागल हो जाओगे, ये कैसे हूँ, इन लोगों के साथ जो तुने सुलूक किया है, तेरा भी वही हाँ है, तू कौन है रे, पुलिश, ये तो सिर्फ शुरुआत थी, अभी पुरी फिल्म बाकी है, सर, राजमंडरी में खाना पीना छोड़कर, एक बाप अपनी बेटी की समाधी में बैठा हुआ है, वो भी चार दिनों से, पर उसके साथ हुआ क्या है? क्या है कि वो लड़की जिस कॉलेज में पढ़ती थी, वहां उसके साथ एक विचीतर सा हादसा हुआ, उसके कॉलेज का ही एक लड़का, कॉलेज आते-जाते उसे हमेशा परिशान किया करता था, हेलो, मैं फोन करता हूँ तो तू कट क्यू कर देती है? हे, तु मेरे प्रपोस का जवाब देगी या नहीं? तुझे तो मैंने पहले ही कहा था, मुझे भूल जा. तुने हा नहीं बोला तो तुझे बदनाम कर दूगा. बेटी को लेकर के बाप पॉलिस टेशन कंप्लेन करने गया तो, तुझे पहले तेरी फोटोज आ गई, वाहियात फोटोज किजाते वक्त नहीं सोचा. पुलिस से जब कुछ नहीं हो पाया तो वो पॉलिटीशन के पास गया. क्या रवन्ना जी, लड़की को क्या ऐसे पाला जाता है? देखो, तुम्हारी बेटी के रोमान्स की तस्बीरे मेरे फोन में है. मुझे तो देख कर शर मारी है. तुम्हारी बेटी क्या करती है, कहा जाती है या तुम्हें ध्यान रखना चाहिए था? यही लोग हैं, जिन्होंने तुम्हारी बेटी की जिन्दे की तबाह की, बोलो क्या करें इनका? इनने मारती जे सर, मेरे इस मासूम बेटी की मौप के सिमेधार यह लोग है, इनने चोड़िए मत सर, माना लिए इना. दूसरों की बेटीयों की इज़त के साथ खिलवाड करना तुम लोगों को अच्छा लगता है, क्यों? वही सुलुक अगर कोई तुम्हारे परिवार के साथ करे तो तुम बर्दाश्ट करतें, नहीं करतें. अब खुश हो ना, जाओ जाकर खाना काओ, और सभी लड़कियों से कह रहा हूं, जिन्देगी में कदम कदम पर तुम्हें ऐसे चिछोरे लोग मिलेंगे, इनसे तुम्हें हार नहीं माननी है, जब तुम इनसे मुकाबला करने की ठान लोगी, उसे वक्त इनकी हार तैस सर, यह नो पारकिंग एरिया है, यहाँ गाड़ी बत लगाईए, क्या भे, गाड़ी हटाने के लिए किसे कह रहा है, देखिये, मैं आप सही कह रहा हूं, यहाँ से गाड़ी हटा लीजिए, तेरे को पता है मैं कौन हूँ, मैं यहाँ के मिनिस्टर का बेटा हूँ, क्या है, क्या कर रहा है तू? इन मुर्दों की बदबुस सुबा तक लेता रहे, तभी तुझे पता चलेगा कि पुलिस का पावर होता क्या है, तेरे को पता है मैं कौन हूँ, फर्क नहीं पड़ता, इस दुनिया को बचाने के लिए भगवान होते हैं या नहीं यह तो नह लोगों की सुरक्षा के लिए पुलिस होती है, यह मुझे जरूर पता है, बता तुझे क्या पता चला? पुलिस भगवान है? जाकर तेरे बाप से बोल कि पुलिस वालों का सम्मान करें. किसका पुलिस वालों का? क्या आतना तुने? राजनीत वाले हिरो हिरोईन के आगे पीछे घुमते रहते हैं, उनसे हम जैसे पुलिस वालों का थोड़ा सम्मान करने के लिए बहुत, गल्ती हो गही, लेकिन तुम हो कार? पुलिस! पता है उसे देख, ऐसा लग रहा गोवा समझ के यह आ गया, इसके स्टाइल कुछ अजीब सी नहीं लग रहे है, यह तो बहुत ही अजीब और खतरनाक लग रहा है, सम्थे इस रॉंग, यार नमस्ते सर, नमस्ते, आप ठीक है ना, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं सर, हम, आईए उससे अपने को क्या करना है, लावनिया कहा है, मेरा मेकप उतर रहा है, यार हुआ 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 है, बहुत हुआ है, तो अपना ने, यह तो अपना है, जीप है, यह तो आप तेरे पीछे भी दो आखें क्या है आए अच्छा बाजवाट अच्छा बाजवाट इसका पैंट तो बहुत दबर्दास है अपन भी ऐसे यह करिते हैं कौन है यह किया दिफरेंट करेक्टर कहता है वाई जैक से आया है शहर में कुछ काम है इसका रफीक की पहचान वाला है अरे उसकी कीमत बहुत ज्यादा है तो फिर उसको वहाँ से कैसे मंगा है बाई जरा एक पानी की बोटल देना उसे फ्लाइट या शिप से मगाना पड़ेगा उसके रूम का टेंपरेचर 28 दिग्री से कम होना चाहिए मतलब कि वह एल्सेशन से भी ज्यादा मेंगा पिलकुल इंडियन फूड है ना क्यों कुट्टे के लिए और जब नहलाया जाए तो पानी जादा ना गरम ना ठंडा होना चाहिए इतना डिसकुशन कुट्टे के लिए कर रहे हो आरे चलो ना सर ये बगवास कर रहे है ये पढ़े इंसान को छोड़कर इन्हें उस पालतू कुट्टे की फिक्र जादा है उसके रहने खाने पीने दवाई सबकी नहीं बहुत चीनता है पर इंसान की चीनता नहीं इंसान का भला करो कुट्टे का नहीं पर तुम जैसे रहिषजादों को ये बात कैसे समझ मागते रहते हैं मेरी जिन्दगी इसी अच्छी है अच्छा आज तुम दोग देखना उसे प्यार में गिरा के रहूंगा तू पहले फिसल कर गिरना चाहिए तू चुपकर सर सिग्रेट स्वास्त के लिए बहुत हानिकारक है तुम अपना काम करो चलो हलो सुनाय नहीं दि के लिए कह रहा है स्कुरूट धिला है क्या है कि अधिशन देखने के लिए कर्माकर जी आ रहे हैं कर्माकर हां सेंसेशनल डारेक्टर कर्माकर जी आ रहे हैं इस लिए मैं इस वार्ण वेरिंग फिल्म बना रहा हूं इस एरिया में आप क्या शूट करेंगे अधिशन बोलते ही हिरोईन इसी रोड़ पे स्विमिंग सूट में भागेगी पीछे जितना क्राउड देख रहे हो सब को धक्का मारते उसका पीछा करेंगे और जब तक मैं कंट बोलूगा तब तक वो सारे गुंडे इस क्राउड को यहां से भगा देंगे और मैं भी इन मारके डाउन है से सीक्रेटे काम में बोलो आसकल हमारे साथ कोई भी हिरोईन काम नहीं करना चाहती है ठीक ठीक है लगता है इने कुछ दिग गया सूपर सर बहुत अच्छा सर अरे वाह यह अपने लिए ठीक है सर मिल गई मुझे नहीं तो मन्ना इसका नम्मर नोट करके उसका डिलीट कर दो करेक्टर में फिट है साथ क्रीम फोर क्रीम फोर कट फिल्म कैंसल रुक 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 शिवा आर्चुन सत्या गोविंदा गोविंदा सुरी यह तो एक्शन मूवी नहीं यह तो भगवान की मूवी है इसकी बॉड़ी मुझे ठीक टाक ही लग रही है सुपब मैनेजर प्रिम फोर कैंसल लिखी माइब स्टार्ट शूटिंग कैंसल होने वाली है बाई यह चलतो रहा है बोलाना कैंसल होगी क्यों लुक एकदम मस्त आएगा यह तो शूट करने से पहले ही बन गया बहुत हो गया चला वापस चलो चलो ऑके सार शुटे क्या हुआ सब्सक्राइब इसलिए हम कई और शिफ्ट करेंगे वो क्यों सर फिर क्यों सर मेरी मर्जी है है मेरी मर्जी वैं तू ठीज मुझे बनाया था ना तू ठीज में रहा ना जब भी मन करें तब तेरी डार्लिंग के घर पे जा रहे हैं इनको अगर तुने मार दिया ना तो हीरो बन जाएगा तुम ना समझे तेरी इज़्जत गई यह बिलकुछ सही कह रहे हैं तुम चुपकर यह किसने कहा है कि लड़की के लिए फाइट करो तभी तुम हीरो वाकवास आए लड़की को मेरा हार्ट देखना चाहिए मेरा फाइट नहीं टाइम हो गया चलता हूं कौन हो तुम लोग क्या करें हो छोड़ो चोड़ो चोड़ो मुझे चोड़ो आए तू अभी सब के सामने इस लड़की के साथ अपनी खौाइश पूरी करेगा प्यार की भाष्टा नहीं समझी ना हे भगवान इन गुंदों से इस बच्ची को बचालो भगवान चुम्मा चाहिए तुझे चुम्मा है कोई भी आ गया है तो मैं उससे भी ठोक डालूँगा चलो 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 चुम्मा चाहिए तुझे अगली मारह से गलती नहीं करूगा सर्ण बच्चाहिए इससे महाफिए ज्योगी जाल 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 थैंक्यू गाढ बहुत बहुत शुक्रिया थालो थैंक्यू सोमट सर्ण सर थांक यू सो मच्छ सर ड्रेस देखेट सेम फिंच मेट फोर इच अधर थाइप्स सर था सर हाई मैं बाद में फॉल पॉल इसके बाद पता है क्या हुआ मर्डर्स का वीडियो शूट किया शहर में आई एक नई लेडी जर्नलिस्ट ने सागारेडी का भाई इन सब मर्डर्स का जिमेदार था वो सुबूत लेकर इस एरिया के पुलिस्टीशन में गई सर, नारायन के आदमी जब रोड पे किसी को मार रहे थे तब मैंने कुछ फोटोस निकाली हैं इन फोटोस के आधार पर तुम चाहती हो कि मैं उस पर एक्शन लूँ जी हाँ सर फिर सागारेडी का भाई भी पुलिस्टीशन पहुंचा राजनीतिंग में आने के लिए रावडीजम और गुंडागरी को साइड में रखकर लोगों की सेवा के लिए मेरे भाईया सोच रहे हैं सब सपोट कर रहे हैं पर उनके खिलाफ तुमने एक फाइल सब्मिट किये वो गतलक ऐसे हुए थे सबको पताया पर किसी ने कुछ नहीं कहा है और तुम गवा बनके पेश हो गई हो अच्छा होगा कि फाइल वापस ले लो और नहीं ली तो कि बहुत बुरा होगा तुझे प्यार से समझाया पर तुझे शायद मेरी भाशा समझ में नहीं आई अब तेरा जो भी हश्र होगा उसकी जिम्हदार तुखुद है वो लेडी जर्नलिस्ट ये बेज़ती सहन नहीं कर पाई वो भाग के बाहर आई और एक ट्रक से टकरा के अपनी चान भाई भाई वो जर्नलिस्ट ट्रक के नीचे आकर मर गई धर इस बात को मेडिया वाले सारी जेगे पहला देंगे तू क्यों टेंशन ले रहा है आने वाली गवर्मेंट अपनी है सर्च सर कुछ पैसे दोना सर कुछ दीजिये न सरु डीजिये न सर कुछ दीजियो न सर कुछ दीजिये पुचा दीजिए और यूटन वालो को किौ नमस्ते तासे क्या कर रहे हो थो कोई न कर सकता हूं सर मेरी मा बहुत बीमार है मेरा अलावा कोई नहीं है सहल इसलिए हमारे भारत में बच्चों को काम करने का हक नहीं है सर सो हम बीक मांगने के अलबा क्या करें Omega हाँ कि अज़ना के यां को तो चोटा है लेकिन तुन Märants बहुत बड़ी बात समझा दी है चला मेरे साथ सच भारत की जाए बहुत साफ कर दिया चलते हैं राजू नाइडू जिन्दावर्ट क्या हुआ ट्राफिक कितना जाम कियो है अधिकाली पार्टी के कॉल्परेटर सवच भारत के लिए जाडू मार रहे हैं इसलिए ट्रैफिक जाम है सर इसे क पर में आना चाहिए मैंने जो कुछ किया सब दिखाना सब क्या हो रहे हैं आपर सवच्छ भारत रोट पे जाडू लगा रहे हैं दिखने ही रहे क्या चला कहा जी जा रहे हैं आज बहुताता हूं आज मिलावट कम करवाओ भूग घरीब को खाना किलाओ घरीब बच्चे स के साथ जो अध्याचार हो रहें उन्हें रोको ताकि वो आत्मत्या करने पर आमादाना हो तब होगा भारत सवच्छ साफ उत्रे चमकीले रोड़ पर जाडू गुमानी की जरूरत नहीं है पहले ये साफ करो ये तो हीरो वाले डालाग मार के चला गया बाई सवच्छ भार करके भीव मांग रहा था जी हाँ सारभी क्या किया इस ने देख कब मांगता लड़कीयों गूरता है इतना भी हक नहीं है क्या मुझे अपने सोतंतर भारत में हक और शॉतनतर की बात-बात में कर इसने क्या किया है ये बता है जब यह भीख मांग रहा था हलो पॉली स्टेशन इसमें गल्ती क्या है ? त्यकर अच्छा हॉशए तुझा नहीं है तुझा नहीं तुझा नहीं है तुझा क्विजा नहीं है? क्यू? वे पागल साभ की बीवी थी हो सच मैं ? तुम्हारी वीवीय नहीं पता था अला क्यों कर रहा है दुनिया को बताएगा क्या इसे अंदर डाल कर जितना चाहे मारो ले जाओ कौना भाई तुम? क्या काम है? वो मरी हुई जर्नलिस्ट का केस कहा तक पहुचा ये पुछने वाले तुम कौन हो मरी हुई जर्नलिस्ट का केस कहा तक पहुचा अरे ये तो हीरो है पूरी डिटेल्स बतानी होगी क्या करना तु? पागल हो गया क्या? पुलीस पे हाथ उठाता है आखिर कोई ने तु? 1995 बैच, दुर्गा प्रसाद, सर्कल इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस, विजयवाणा रेंज, मेड इन इंडिया और कितने डिटेल्स चाहिए तुझे अच्छा एक बात बताओ, जो घलत ही करेगा उसके साथ क्या करना चाहिए? उसे अरेस्ट करना चाहिए सर अरेस्ट करो इस कौन है ये विखारी है सर, पबिल्क में निउसेंस कर रहा था इसलिए सर ने इसे अंदर करने के लेका बाहर लगा हो से चल दे तू रात मतला का मुझे क्यों रहे इतना क्यों मारा इसको सर ने का था मारने को वल्दी क्या किया वही पब्लिक में नूसेंस कर रहा था यह क्लियर बताओ क्या किया इसने यह पब्लिक नियूसेंस होता है क्या? सोचे मेरी छोटी सी हरकत को यह पब्लिक नियूसेंस बोलता है दिन नहीं देखता, रात नहीं देखता, सुबर नहीं देखता, शाम नहीं देखता पता है कितनी मेंनत से भीक भांगने का काम करता हूं चोटे-चोटे बच्चों को, अनाथ लोगों को या बूढ़े लोगों को गलती करें तो अरेस्ट करो, लेकिन मारने का अधिकार नहीं, इस इस माई लोग, अंडर्स्टाइड? कहा है तुम हारा एसाई, कब तक चक्कर लगाना पड़ेगा हमें? सुनो, सुनो, ऐसा यह नहीं है, आप बाद में आईएगा. क्या है यह सर, दस बाद बुलाते रहते हैं, कितना चक्कर लगाएगे हम, यह केस क्लियर कब होगा, बताइगे. ऐसे क्यों चिला रहे हैं? सर, यह लोग काफी दिनों से… सर, देखिये सर, यह मेरी बेटी है, यह खुश रहेगी, यह सोचकर हमने एनराइ लड़का देखा और दहेस देकर कि इसके शादी करवा दी, लेकिन उस लड़के न हमें धोखा दिया और इसे छोड़ दिया सर, उस आदमी के खिलाफ कोई एक्शन हो, इसके लिए हम पूल सर, यह है वो जाते हो, और जब कोई लफड़ा हो जाता है, तो पुलिस की याद आती है, नराइ से रिष्टा जोडने से पहले, पुलिस स्टेशन आना चाहिए, और उस लड़के की पूरी कुंडली निकालनी चाहिए, तब जाकर यह पुलिस आक्शन लेती है, आई लव यू सर, अगर अगर तुम इसका सपोर्ट करती हो, और यह कहती हो कि जैसे भी रख्या मैं रहने के लिए तयार हूँ, तो मैं इसे छोड़ दूँगा, और अगर तुम कहो कि इसने तुम्हे धोका दिया है, और अगर तुम दूसरी शादी करना चाहती हो, तो फिर मैं इस पर आक्शन जर अंदर डाने से, गलत है सर, खादी पहनने वाला नेता एक बार के लिए धोका दे सकता है, लेकिन खाकी बर्दी पहनने वाली पुलिस कभी अपने ट्यूटी से पीछे नहीं अटी, आप जा सकते हैं, क्या बात है सर, अभी असली मैटर पर बात करते हैं, तुम लोगों को स हुआ तो वो ज़रूर यहां आएगा, ओ, फिर तो उसके भाई को कुछ न कुछ होना चाहिए, हाँ सर, यह बताओ, उसकी गैंग में कितने लोग हैं, कम से कम उसके 20 लोग तो होंगी सर, यह बताओ, उन लोगों में फैमिली अटेश्मेंट वाले लोग कितने हैं, मेरी क्य सलते हैं सर, अचा बात सुनो, जी सर, ओर्डर किसके याद रखना, समझ गया सर, इंकाउंटर सारा एसाई के एकाउंट में, सेटे, सर, करूँच में एकम करूँच मुट necesit separately,, ओर्रियमें प्रली में करूँच में टेचर दोग Yap. करूँच में लोग. करूँच में बनना राक h fantastic यह बतादे क recognition हवा हैं, करूँ. किस ने मारा इन लोगों को पलीस वानोरे पता चला कि ने पुलीस ने मारा वाट पुलीस वालों ने मारा ना अटाक मत करो तुम जिसने मारा वो कहा है पता करता हूं इन लोगों को किस ने मारा है आपने ठोक है सर और ठोकने के लिए नए ओफिसर ने ओडर दिया ता कौन से नए ओफिसर ने ओडर दिया तुम्हें न बार कर मुह में टेप लगाने के लिए बोला था वो जेल के अंदर है सर एक घंटे के अंदर उसे बेश करो उसके आने तक तुम यहीं रहोगे कहीं नहीं जाओगे क्यान है कि अगर को है कि अगर को मामूली पुलीस ने बाओफिटने के लिए वह कोई नौर्मल आधी नहीं बहुत महार आदमी है वह नहीं मिलने वाले तुम लोब निकल जाओ हो गुरुजी आप मामुलियात में नहीं भगवान के सवान हो हुआ हर गली हर घर में जाओ ढूंड़ो उसे चाहे कुछ भी हो जाए उसे ढूंड कर मेरे सामने लियाओ सार किसको ढूंड रहे हैं हमें भी बताइए ना सर तुमारे कॉलनी में जो नया आत्मी है ना धोंगी पुलिस उसे ढूंड रहे हैं अच्छा वह स्टाइलिश नहीं किलर है उसने ग्यारा लोगों को मार कर पूरे शहर में संसली फैल आ दिया उसी को ढूंड रहा हूं है घलत नहीं हो सकता उससे कभी गलती नहीं हो सकती यह जडरूरत से कुछ जादा बोल रहा है इसे दीब डालो ऐसे जाहर लेकिन वह जाकर लेया उसे कोई ना कोई रिलेशन है सार यह रफिक कौन है वहीं सार आपकी तरफ पुलीस होगा है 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 इसी कलोनी में 108 नमर में रहता है सार है जाओ जाकर ले आओ उससे कि नमस्ते साब उसे क्या देख रहे हैं साब वो कालमान राज है ब्याज ना मिलने पर लड़कियों को उठा ले जाता है कि क्यों रहे मेरो पैसा नहीं देगा क्या कोशिश कर रहा हूं मैं एक हफ्ती में लोटा दूगा हफ्ता हफ्ता कहके और कितना आपता लगाया करें तू चाहिए तो मैं वेट कर सकता हूं तेरी बेटी को में एक हॉली डेप ले जाना चाहता हूं हप्ते दस दिन में लोटा भी दूँगा तब भी अगर तेरे पास पैसे नहीं है तो मैं इसे दुबाई वेजवा दूँगा जी ये कैसी बाहियात बात है है चोड़ उसे है क्या कर रहा है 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 बत करना है कुलिष तुमें कॉलोणी में ढूंड़ती बहा गई है रुको मैं वहीं आ रहा हूं बस थोड़ा सा इंतजार कर रुक जाओ रुक जाओ इस बगवान में आपको बिल्कु सही फक्तर भीजा है आपने मेरी बेटी की जिन्दीगी बरबाद होने से बचानी बाबू सर सुनिये वह आपके पास ही आ रहा है बहुत मता आएगा वह बेवकूप है जो मरने के लिए मेरे पास आ रहा है आज नहीं बचेगा वह है दुक्रे आने दो उसे है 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 सोन मैं उसका इंतजार कर रहा हूं अभी नाचो तुम लोग चलो नाचो वा तुम में में माई आपके रह फिए है कोषब है उट्स फ्स जाराओए और ने चाहराओए रभी कुष्व आखिश्टॉ टुचनल आखिश्टॉ जोत पितल और यहाराओए जोड़ाओए यहाराओ शना को टेक साहराओए जोड़ाओएदु है एे हैं कि कुछutan, कि मैं यह दो हुड़ को दाक हुड़ है एए, नाच्छे रे, हुँ ए, तुम लोग क्या देख रहे हो, जाओ, नजॉय करो करता ए, खर में लोग में, आर हो भाँ कर दो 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 को पुलिस को तोने क्या समझ रखा है अपने घर का मामूली वाच्मेंट तू उन्हें बुलाया था मैं आ गया नहीं देख कर दो कर दो अरे सिम् सर सर रुख जाई प्लीज सर ये कौन आपको पता भी है ये पागल है सर किसी भी परिस्तिती में उस पूलिस ऑफिसर के बारे में किसी को पता नहीं चलना चाहिए समहल के उसे फॉलो करना अंडर्स्टूट ये ये मेंटल हॉस्पिटल से भाग क्या है सर हम लोग इसे पिछले पच्छेस दिनों से ढूण रहें हुआ है हुआ हुआ है हुआ है कियो नहीं फिल्म चल रही है जाए नहीं तुम नहीं जो यहां पर खड़े होंकर आज़े फार कर गया देख रहे हो वारी आखों से सामने माजुक होसते हुए हुए सर जल्दी ले चलो इन्हें चलो कि यह आपमी है यह मैंटल है बापा दोनों ही है वो मतलब रोट तो सबका है ट्राफिक जाम करोगे जादा नौटिंकी मत करो जाओ यहां से गडेश महराज की कि मेरे बाप सुन क्यों नहीं रहे कि अधिक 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 गनलपतीपापा तड़ा ऊपर देख दुकान कानाम है कनकदुरगा वाइंस यह क्या कर रहा है तु यह भक्ती है यह उपर भगवान की फोटो लगी और नीचे जशन हो रहा है चल मेरे साथ दिखाता है रहर हिंग देखयो उसके आसपस नाचना बल्क यासा हश्षर हुने से रोकना मेटा उटो प्रिंसिपल ने कुछ बोला है कि कंसे मुझे उल्टी हो रही है सर लेकिन मेरी माने मुझे फिर भी स्कूल बेजा भैसकी मा को अरेस्ट करो बेटा इसे छोड़कर चला गया है तीन दिनों से यही पर बैटे उसका इंतजार कर रही है वो कुछ नहीं है सर बाजु में प्रिता अश्रम है ना हर दिन कोई बेटा या बेटी अपने माबाप को या छोड़कर जाते ही रहते और ये बिचारे वहाँ इंतजार करते रहते है ये तेरी मा है? हाँ सर जो भगवान दिखतानी उन्हें प्रणाम करते है और भगवान स्वरूप माबाप का इतना बुरा हल करते है दाने दाने का मौताज बना दिया अभी भी वक्त है अपने पाप का प्राइश्चित कर लो चलो ले जाओ इन्हें टिकेट नहीं मिली सर नाम के लिए डियस पी ओ जाकर उन्हें सॉरी बोलो आम सॉरी सर जी इनसे माफी मांगो आम वेरी सॉरी उनका समझा देना पलिस वाले पर हाथ उठाने का किसी को हक नहीं आप मुझे सलूट मत कीचे आप देश की रक्षा करते है सलूट तो मुझे आपको करना चाहिए संबल कर जाएएगा नमस्ते सर मेरा नाम रवींद्र है श्री राम कंस्ट्रक्शन का बिल्डर हूँ बैठी बताईए पहले रियल इस्टेट का बिजनस बहुत अच्छा था सर लेकिन अभी हालत बहुत खराब हो गई है लोकल गुंडा नर्सिंग मुझे जितना मांगता था मैं उतना दे देता था सर एक नई साइट डाली है वो उसके लिए भी मांग रहा है सर तो दे दो ना पहले से जो आदर डाली है तुम लोगोंने अभी रियल इस्टेट में बिल्कुल पैसा नहीं है सर वो बिजनस ये बिजनस कहकर पब्लिक से जो पैसा लूटा है उसमें से उनको थोड़ा सा दे दो ना अगर ये साइट पूरी हो जाती है तो मेरा करजा उतर जाएगा मेरा परिवार बहुत सेहमा हुआ है कहीं उनके साथ कुछ कुछ नहीं होगा एक काम करो गन लाइसेंस के लिए अपलाई कर दो क्यों सर अपनी सुरक्षा के लिए तुम जो यहां कंप्लेंट करने आयो नर्सिंग को पता चलेगा तो वो चुप थोड़ी बटेगा अरा छोड़ो यार सेफटी के लिए फिल्म वाले राजनीती वाले अपलाई करते हैं उसी तरह तुम भी अपलाई कर दो आप जा सकते हैं ओके सर चलता हूं सर चंद्रसेंग जी सर कमम पुली स्टेशन जा रहे है येस सर संबल कर जाएएगा ठीक है सर गलती हो गई सर अगली बार ऐसा नहीं होगा मुझे माफ कर दीजिए सर राजेंद्रा सर या औरत कौन है सीता रानी सर अपने एसाई अपल राजू ने इसे अरेस्ट किया है सर किया इसने चीटिंग किया है सर जैसे कंपलेंट किया उसे बुलाओ अभी बुलाता हूं सर सर वह आ गए सर तो तुम लोग वी सी में पैसे बढ़ते हो जी है सर साब उसे छोड़ना बस साब तुम सभी लोगों ने उसे पैसा दिया है हां सर कितने दो हजार रुपए मैंने ब्यास से दिये थे सर जो बढ़कर अभी चार लाख हो गए कौन देगा दो हजार का चार लाख तुझे तेरा बाप भी बना के देगा क्या सर अब इस तरह से बात नहीं कर सकते जा सर तू कर सकता है तो पुलिस नहीं कर सकती है क्या उंगली दिखाता है खुद के लालच का ठिकाना नहीं और दूसरे को चोर बता रहे हो बासकर सर इन सब को अंदर डाल के केस फाइल कर दो और उनका हस्पिटल का खरज इन सब से वसूल करो सर सर आप ये क्या कह रहा होँ सर केस करने वाले पर ही आप इस कर रहे हैं आजके बाद लालाच प्ढ़कर अशे घलती नहीं करूँगा हम लोगों की तो हालात ही आशे है बासकर सर युए गबिदर जी इतनी जल्दी आ गया सर गंदी खरीद ली है कली अपलाई किया था और आज घोड़ा हाथ में आ गया सरकार से कैसे काम निकालते हैं आप तो जानते ही हैं सर भई आप तो बड़े तेज निकले क्या कर सकते हैं सर अब क्या हो भाई से मिलने का प्लान करो और क्या वो सर वो पहले आप मिलो ना, उसको रंगया तो दबोचता हूँ, हाँ? ओके सर, सर, वो अभी निकला है सर. ज्यादा टेंशन मतलो, मेरी नजर है उस पर. सर, वो पास में आ गया है. मैं स्पॉर्ट लगा कर बैठा हूँ. ओके सर. सर, उसकी कार रुख गई है. मैं बस आई ही रहा हूँ. वो उपर ही आ रहा है, सर. मैं भी नीचे पहुँच रहा हूँ. सर, वो उपर आ गया, सर. दो मिनट मैं आ रहा हूँ. वो पास में आ रहा है, सर. मैं भी पास में ही हूँ. और पास में आ गया, सर. मैं बिलकुल पास में हूँ. शूर बहुत बुरी दस्रेट होगा यह तो आप नहीं तो कहा था आप मुझे अरस्ट करेंगे सर ने मारने को कहा तो आपने मार दिया अब परिशान की हो रहें सर श्री किष्ण जैसे हैं अरे देख यार करेंट लगने से गाय की मौत पूरे एलेक्टिसिटी डिपार्टमेंट को पूलिस ने अरेस्ट कर लिया नमस्ते सर क्या हुआ उसे मारने वाले पर तुमने एक्षण नहीं लिया action लिया सर किस पर लिया वही सर जिन्होंने जानवर को मारने वाले पर अंदर डाल दिया बेल मिली और मैंने उन्हें छोड़ दिया अपर यह पर इंसको रजने से उसकी मौत हो जाए बस करो हा बहुत हो गया मैंतर पर आते हैं बोलिये घंड को जिस तुम निाय किया और क्या तर प análख शया उसने उसे मारने की सही हज़ा पता हैं है छोड़ दिया उसे तुमने आजी सर ऑफिसर उसे क्यों छोड़ा है जवाब चाहिए उसने गोली कतल की रादे से नहीं चलाई वाट जी हां सर वाट डू यू मीन उसने परसो गन लाइसेंस के लिए अपलाई किया कल उसको लाइसेंस मिल गया प्रैक्टिस के लिए लेकिन किस पर गावमेंट पर केस करूगे हां सर हम लोग जब सालों साल ट्रेनिंग लेते हैं तो ट्रेनिंग में यहां चलाओ वहां चलाओ ऊपर चलाओ नीचे चलाओ इस तरह से रूल्स बनाये जाते हैं आफ्ट रॉल बाइक का लाइसेंस लेने के लिए आठवी या न कि आपके इस ऑफिसेर्ने शादी नहीं कि किना उसने की से एक हो बेटा इतनी जल्दी में क्यों बुलाया तेरे लिए एक लड़की देखी हो इसके लिए इतना अर्जंट बुला लिया मैंने तुम्हें अर्जंट क्यों बुलाया जरा सोचो हमें जितनी मां की जरूरत है उतनी ही बीवी की जरूरत है वो लड़की बहुत अच्छी है आपने उसे देखा है हाँ देखा ठीक मैं तैयार हूं उसके बात क्या हुआ जी वो दोनों अलग हो गया है ऐसा क्या हुआ उन दोनों में नमस्कार सर पुलिस वाले कुछ कहते हैं तो मानते क्यों नहीं हो तुम जितना गुड़ लग हो सकता था वो दे दिया तो भी शॉप जल्बी क्लोज करने के लिए क्या गुड़ लग दिया है हां सर हमारे लोगों ने लिया नहीं लिया सर पले इनको अंदर डालो यह नय है सर मेडम को मैंने। कौन सी मेडम को वही सर मैडम जी को ही कौन सी वाली मडम आपके मेंसेस को मैंने गिफ्ट दिया हाथा और उसने ले लिया उन्हों लिया सर चलो सबश्बैर महले नमा इडमाजी कैसे आप बैठिये ना जल्दी से बाहर हो एक को nostri यह बताओ तुमने इनसे गिफठ में नेकलेस लीक है वो में ने अचुमने लीक ही नहीं ये बताओ इन्वने छोटा साथ के असलूप की ऋलिमिक हां तुम खुदकर वर्लम्ड चंपियों समझते हो तुम सहरो तामात जी तैमाद मेरी बात जुनिये अप पागल होको हो क्या आप तेरी बात सुन की ने रहो अरे आपका दिमाग खराब हो गया है हाँ पापा वो गिफ्ट नहीं थी रिश्वत थी सुनिये तो प्लीज सद्रारण जी सैर केस फाइल कीजिए ठीक है सर सुबे से मैडम इसी तरह से खड़ी हुई है सर कुछ खाया पिया भी नहीं है अगर आप कहें तो फ्लीज सर बेल पेपर त्यार करवा उनके ठीक है सर अभी करवाता हो और सुनिये जी उन्हें घर ट्रॉप करके आई है मैडम जी कोई ज़रत नहीं है कि अच्छा आप लोग हम अपनी बेटी को लेकर अपने घर जा रहे हैं डाइवोर्स के लिए तैयार रहो यह फैसला आपका है या फिर आपकी बेटी का यह मेरा फैसला है ठीक है जा सकती है थैंक्स अपनी पत्री को अरेश्ट किया मेरे लिए सब बराबर है, चाहे वो क्रिमिनल हो या फिर मेरी बीवी हो अरे इस तक ठीग है, सर लेकिन डीवोस देना गलब बात है, न? पॉलिस कया डीवोर्स नहीं ले सकती? पब्लिक नी किया तो राइट है, पॉलिस ने किया तो गलत है तो क्या उसने डिवोस्ट ले लिया? चलो, अच्छा हुआ. आखिर मैं डाइवोर्स पेपर आई ही गया, उस मनोस से पीछा छुटा. अब उस मेंडल को भोलकर, दूसरी शादी करके एक नई जिन्दगी की शुरुवात करो. सौरी फील क्यों कर रही है, जो कुछ होना था, वो तो हो गया, ऐसे वक्त में हिम्मत से काम लेना चाहिए, ए, तुम प्लीज मत रहुँ. क्यों भाई, पिछले पुली स्टेशन में तुम्हारी बहुत कमाई होती थी थी ना? अरे नहीं, ऐसा कुछ नहीं है. मुझे सब पता है, अरे बगवान की किसम ऐसा कुछ भी नहीं है, सर जी. देखो, तुम्हारी अभी अभी शादी हुई है, मुझे जुट बोलोगे तो तुम्हारी यहां लड़की पैदा होगी, या? अरे लिकिन ऐसा कुछ ही नहीं है, सर? सर, सर, समस्कर सर. मुझे लोगों कुछ कहा किया? कुछ नहीं, सर. अभी-अभी तुम्हों कुछ कह रहे थें. वह इसकी नहीं शादि ही कह रहा था. उसके बाद क्या कहा? कुछ भी नहीं, सर. बाद में क्या कहा, यह बताओ. वह मैंने बोला कि जूट बोला तू लड़की पैदा होगी ऐसा कहना खलत है एक बात बताओ यहां के नहीं कॉंस्टेबल तुम ही हो हाँ जाओ जाकर तूप में खड़े हो पूरा दिन जाओ यहां से क्या हुआ बाई ऐसे मुह लटका कर क्यों खड़े हो कुछ नहीं सर मैंने कहा था जूट बोला तू लड़की पैदा होगी तुन्होंने गाल पर मार तूपर से उन ड्यूटी कॉंस्टेबल पर हाथ उठायो उसने अभी देखता हू हमें ट्रेलर दिखाया अंदर पूरी फि के पास जाकर कंप्लेंड करता हूं वह आएंगे इससे सस्पेंड करेंगे उसके बाद ही मैं हम के सब क्यों उन्होंने क्या गलती किये जो धूप में खड़ा कर रखा है उन्होंने वजा नहीं बताई आपको जूट बोला तो लड़की पैदा होगी इतनी छोड़ी सी बात तो नहीं है सर मेरी मास्त्री मेरी बीवी स्त्री जो बेटी पैदा होगी वो भी स्त्री होगी सेंट मदर टेरेसा में शुबलक्षमी नतामंगेशकर जहां सीकी रानी लक्षमी भाई हमारे देश में हमारी सरकार में काम करने वाली तमाम महिला है जो पूरी दुनिया में द निर्भाया जैसे और भी कानून लाने पड़ेंगे हमें तभी ये देश सुधरेगा यूर राइट कि नमस्ते सर और वह तीसरा वाला कहा है एसी रूम में रेस्ट कर रहे हैं वह साहब जी जब बाहर आ जाए ना तो उन्हें भी आज कल और परसो धूप में खड़े होने को कहना और उसके बाद ड्यूटी जैन करने के लिए किस ने कहा था बोलने के लिए बैंट बजा भी कि सार क्या बोल रहा है वो नया आया हुआ है आपको देख लेंगे ऐसा कह रहा है उसे अंदर बेजो देख के चला जाएगा ठीक है सर बिजवाता हूं जल्दी बख और रो दे सार आपको बुला रहा है तू तो सच में रो रहा है आपने का बोल कर रो इस ते रो रहा हूं अच्छा मुझे काउंटर दे रहा है क्यों बुलाया सर ने स्वारी बोलने के लिए क्लिए लगता तो यह है अचे को गोंगो एक बोल कॉंसा गाव तेरा कहां साय तू नमस्ते अरे बोलना अपराता है क्या नवस्ते सब्सक्राइब नवस्ते तरह खड़ा रहा तो गोली से उड़ा दूँगा तो अबस्टोपे क्या कर रहा था तू हां बोल कर रात को कहां गयाता तू मैंने सुना पुरानी बस्ती में आर्डी एक्स सप्लाई करना था सब्सक्राइब तो ठोक डालूंगा अब मार डालूंगा अब कौन कौन था पता तू अकेला था या तेरे साथ पूरी गैंग थी लगता है मेंटल है क्या हो सर ने सौरी बोल दिया ना अरे सौरी की बात कर रहा है यार वो तो लगता है सच्वुच मेंटल है वो जब तक यहां पर है मैं कभी नहीं आऊँगा सर माने सूसाइड किया अभी वो हॉस्पिटल में है सर से मिलना है सर से मिलना है सर सर आ गए गुर्वाणी सर कौन से हॉस्पिटल में मां मां उठो मां सर आ है जरे उठिए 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 करना क्यों चाहती थी आप सुसाइड करना गुनाय आप नहीं जानती मैं क्या कर सकती थी सब एक हफते से इसके पिता जी क्लब में पत्ते खेलकर मैंने राशन के लिए जो पैसे बचाए थे वो भी हार गए अब वो घर भी बेचना चाहते हैं अपने बेटे को रास्ते पर देखने से अच्छा मुझे मर जाना ही ठीक लगा सर सुसाइड के अलावा में और क्या कर सकती थी सर हुआ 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 है और यह है देक यह थेक निकर रहा है आप मेरे पास लाइसनस है इसका इसे अरस्ट करने का लाइसन्स है मेरे पास इसकी भी में ने दिया है मुझे अटर्याओ नया आया है न वो तो थोड़ा शोर गूल तो करेगा ही बोटी डाल दो फिर वा तू महीं साखाना हाई कौन है तुम भूल गया मुझे जहां से उसे उठा कर लाया है उस क्लब का मैनेजर हूं है लगता है तुम यहां का नया C.I. है देकार का हला क्यों मचा रहा है अरे हम से कुछ चाहिए तो बोल दो ना जितना चाहिए उतना भिजवा देंगे मतलब क्या सर जब इस शहर में कोई नया पुलिस वाला आता है तो बोटी की तरह मेरे बॉस अच्छे खासी रकम भीजवाते हैं बोटी देंगे सिर्फ उसे ही नहीं पूरे पुलिस टेशन को ही उड़ा दो उस पुलिस वाले को पता चलना चाहिए हम कौन है टो सिर्ट करांन त्कड़ी बॉस यसicial पूर्ट याक कुलरी कुलरी चेलर कोई कि दिवार पांद कर भाग गया सर्व पुलिस पुलिस का मतलब पावर उस पावर में और पावर एड़ हो जाए तो बनता है ये मैंग टल्प शेर हो मैं पुलिस नाम का शेर को बोठी के नाम पर भिकने वाला नहीं जित्टने उडाने वाला पुलिस टेशन को ही उडातेगा पुलिस टेशन को उडाएगा अबाग रुग जा इस उप्रमे कितना भागें गा तुम अबैर रोग जा कि टर के मारे हवा टाइट हो गई भोक ना पुलिस के सामने भोकता है क्यों बई जैसे मना रहा है वैसे मार रहा हो समझते क्या हो अपने आपको सर मैंने जानवरों को मारा है उनमें पबलिक भी मौजूद थी गुंडे भी थे सर गुंडे थे तो क्या हुआ तुम अपनी मर्जी से मार दोगे किस ने दिया तुम्हें यह अधिकार वह हमारे पुलिस को मार रहे थे सर तो उपर से ओड़े आने का इंतजार करता क्या मरे लेकिन मार खाय हुए जखमे पुलिस वाले आपको नहीं दिखते सर मुझे यह समनी पता बात आके बढ़ गई है उपर से प्रेशर आ रहा है मेरे उपर देखो भाई या तो तुम्हें सस्पेंट करना पड़ेगा या फिर तुम्हें लीव पर जाना होगा अब तुम यहा अगलपन कम हुआ और सागा उसे देखकर शौक क्यों हो गया अब चाहती क्या है मेडम उस पर एक्शन लेने के लिए कह रही हूं सो कि है है ह्याय स्थिया थे एक्रीमज होने के किया कोशीश की तुल इस पर टोंब्लेंड कर देगी इडियट का है है हैrench है कि फोन रख कल का क्या तुम्हीं बताओ कौन है वह ठीक है चलता हूं हूं दोनों को साथ में बहुत बात देखाया उसक्ता वह तो तुम्हें बताना जरूरी नहीं समझती कौन है हूं मेरा पॉइफ्रेंड जाओ लेकर आउसे बॉल तुम मेरी बात माने गया नहीं आप कौन आपका बेटा मुझसे बहुत प्यार करता है आउंटी क्यों रे यह लड़की तुझे पसंद है क्या जवाब क्यों नहीं दे रहा है तू हाँ पसंद है मा उन गुंडों से तुम दोनों डर के ऐसे पैसले मत लो अगर तू इसे नहीं पाल सकता तो मैं तुम दोनों का पालूंगी मैं पालूंगी तुम्हें दूर चले जाओ यहां क्योछे वहां वालूंगी तुम्हें आदे हुआ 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 तुझे चील कर रख दूंगी अगर मुझे इज़त नहीं दी तो यह हाइद्राबाद नहीं है तुम्हारा लोकल लोकल पुलीस हुँ तो सोचना क्या है तेरी बाप ने तुझे आयाशी करने के लिए दिया हुआ बंगला है पॉब्लिक पॉलिस टेशन है तुझे यहां भीजा किसने हां शाम तक वह आदमी मेरे सामने होना चाहिए नहीं तो तुम सबका एंव्हांटर कर दूंगी है हुआ है है हुआ है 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 क्या हुआ है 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 क्या हुआ है कूल कूल बस शादी की है उसने इतना है ना हां लेकिन वो लड़की तुम्हारी रहेगी मैं सेट करूंगा ना मैं सेट करूंगा उसे तुम्हारे लिए डोंट टेक टेंशन हाई लोकल पुलीस क्या गलती थी उनकी अरे वह तो पुलीस टेशन के अंदर आकर अपने ही आत्मियों को ले जाने वाले थे तो धंकी दिया तुने कि पुलीस टेशन है इंकाउंटर कर दोंगी हां हां इंकाउंटर करेगी अभी करना करना कैर्भी verme में कर पुलीस के उपर हाद उठा रहा है पूरा पुलीस टेशन इस बात का गव्याह है तेरा यहां से बच कर निकलना नमुम्किन है घश को पूलीस का मतलब होता है पावर्ए इतना मारा फिर भी तेरी अकट्टिक आने नहीं नहीं सर ऐसा मत कीजिए सर यह बहुत गलत हो रहा हुआ है लोकल पोलीस देखो तुने जिनकी शादी करवाई थी ना उस कपल का हैपी मेरेज लाइफ अपनी आखों से देख लगता है उसे पुलिस की पावर बतानी पड़ेगी फाइल लेकर आओ कर लोगता है आप देकार में टेंशन ले रहे हैं सर अब यह सिंपल मेटार है सर क्या किया है अरेस्ट किया ना और करी किया सकता है एए इतना कुछ हो गया और तुम लोगों ने क्या हाथों में चूड़िया पहन के रखी थी किसी काम के नहीं हो मुझसे अगर उसने ऐसा कुछ करने की हिंबत की होती ना अब तक मैंने उसे मौत के घाट तार दिया होता यह मार दूसे देखे भाई इस हालात में इतना गरब होना ठीक नहीं है है निकलो जल्दी निकलो सर छोड़ दिया सर अब मुझे बढ़ा सा सर क्या बोला मुझे देखेगा तु ऐसा डायलोग टीवी पर बहुत सुने हैं फोन दे उसे बेटा पूलीस टेशन से फरार हुआ है और मैं उसका एंकाउंटर करने जा रहा हूं है है सैर्सर वो बचकर भाग निकलेगा अरे वह भागेगा तभी तो उसका एंकाउंटर कर पाएंगे ना नहीं नहीं यह क्या कर रहा हो तो हम तुम्हें जिन्ता चाहिए उत्ता दूंगा मैं भागने दे भागने दे उसको भागने दे और भागे तो गुली डा दे प्लीज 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 तेरा बेटा बहुत अकलमंद है लाट के फिर पुली स्टेशन में गुज़ गया अब पुली स्टेशन में एंकाउंटर कैसे गर सकते हैं कह रहा कि पुलिस टेशन चला कि उड़ाई तो मैं उसका इंकाउंटर पुलिस टेशन में क्यों नहीं कर सकता है क्या कर रहो यार मेरा एकलौता बेटा है तुमारे हाथ जोड़ता हूँ जजबात ही हो रहा है अब कोई जजबात नहीं तुम्हें जो चाहिए वो दूगा वैं तुम्हें जो चाहिए दूगा उसे छोड़ दो किसी बाहर के आदमी के साथ कुछ बुरा होता तो मेरा खून जाता है वो लेड़ी ऑफिसर मेरी कुलीक थी मेरे डिपार्टमेंट की थी मेरी फैमिली थी कैसे छोड़ दूँ इसे बेटा सुन बेटा बेटा मरा है यह सोच कर तू पोता मरा है यह सोच कर मैं रोने से कोई फायदा नहीं है यह सुन छोटे पापा जितना हम तडप रहे हैं उससे कहीं ज्यादा उन्हें तडपना चाहिए तभी अमारे बेटी को शांती मिलेगी उसकी पोस्टिंग यहां कैसे हुई वो छुटी पर था सर फिर नॉमल तरीके से उसकी पोस्टिंग हुई है सर उसे मारने के लिए तुमने ही उसे डाला था ना मैंने क्या काहिए समझे की नहीं जाओ उसे निकाल दो ओके सर तुम अपनी मर्जी से किसी को भी सड़क पर दोड़ा कर जेल में डाल दोगे यह अधिकार तुम्हें किस ने दिया वह पुलिस टेशन में आके लीडी इंस्पेक्टर के साथ कर सकता है और मैं पुलिस टेशन में लाठी है हमारे पास चलाने के लिए बंदूख है हमारे पास लेकिन परमिशन नहीं तुम पुलिस वाले हो या फिर मेंटल हो कुछ दिन और पुलिस में रा तो पक्का मेंटल ही हो जाए मैं तुम्हें सस्पेंड करता हूं आम सॉरी सर मैं अपनी ड्यूटी में रहना जाता हूं मैं तुम्हें इसी वक्ट ड्यूटी से निकाल रहा हूं मैं भी वही कह रहा हूं सर मैंने कोई खलती नहीं किये और मैं जॉब नहीं छोड़ सकते हैं यू और सस्पेंड़ेट गेट आउट एक बार मैंने यूनिफॉर्म पहन ली तो सस्पेंड हो जाओ या ट्रांसफर हो जाए या जॉब चली जाए तब भी एक सच्चे पुलिस वाले की तरह अपना फर्ज निभाता रहूंगा यही सिखा है मैंने पुलिस में मेरे पास यूनिफॉर्म हो या ना हो लाठी हो या ना हो रिवालवर हो या ना हो आइम पुलिस जब तक मेरे जिसम में खून का आखरी कत्रा है मैं पुलिस की तरह ही जीऊंगा उसकी बोडी में, उसकी आखों में, उसके सारे शरीर में ही पुलिस पावर भरा हुआ है अब अपना ट्रीटमेंट शुरू कर दो नमस्ते सर सुनने में आया है कि इस मेंटल को ड्यूटी से निकाल दिया भाई शेरभ वी की मिली बन दिया है जाब गई, बीवी गई एक बात बताओ, इसकी बीवी ने इसे मेंटल होने के कारण छोड़ा या इसकी वज़े से मेंटल होकर इसे छोड़ा नोकरी जाने के बाद भी तेरिया कड नहीं गई कोई बात नहीं जरा मार्केट में नजर डाल कार्थ याथ कि जरा में अव्याथ तक बात。 कि जरा मा भाथ झाल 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 ये बताओ, तुम अभी भी खुद को पुलिस वाला समझ रहे हो, अपनी मर्जी से किसी के भी हाथ पैर तोड़ कर, जीप में डलवा कर यहाँ भेज दोगे, जब से तुमारी जॉब गई है, तुम पागल हो गए हो, तुम अरजंटली पुलिस को आटर खाली कर दो, पुलिस कोई तुम अपिसोड वाद भुरा होगा, क्या हुआ डर लग रहा है क्या कमिश्णर की इजद की वज़े से अभी तक खुद को रोका हुआ है आगे नहीं रुकूंगा पुलिस की वर्दी मैं रहूं या ना रहूं आइम आलवेस पुलिस पुलिस की तरह यह हुँगा हुआ है आजा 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 मैं भी देखता हूं आजा ध्यान से सुन ले अब तक तो बस तू एक्षन दिखाता रहा और हम बस देखते रहें लेकिन अब अब हम तुम्हें दिखाएंगे कि असली एक्षन क्या होता है आजा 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 चलबें पूली स्टेशन आए और अपने साथ रिवॉल्वर लेके चलेगे रिवॉल्वर उनसे चीन करूने अरेस्ट करो इमीडियेटली पापा आप टेंशन मत लीजिये ठीक है बेरी बात सुनो वो बदलेगा नहीं बेटा आटो हालो मैं वापस आ गई हूँ आपके पास मैंने जिवॉर्स पेपर भाड़ दिया है आपने मेरे पापा पर हाद उठाया था उसी बात पर मुझे खुसा था खलती मेरी ही थी मुझसे ऐसे घलती दुबारा कभी नहीं होगी सिर्फ आपके लिए ही जीऊंगी और आपके लिए ही मरूंगी मुझे माफ कर दीजिए इस ओके मैं बाद में मिलता हूं चीक है कि अगर विवकूफ फोन बंद कर दी है यह चे महिने के ग्याप के बाद तेरी पत्नी तेरे घर आ गई है और बड़े प्यार से तेरा इंतजार कर रही है बैचारी अगर तुझ में दम है तो आकर के उस बैचारी को बचा ले बगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग कि अंट पूर कि झाल जहना। सिंदगी में ऐसी गल्ती दुबारा कभी नहीं करूंगी आप जैसे चाहे जीओ, जैसे चाहे रहो, यह अल्वेस भी माई हीरो, बस आप मेरा साथ कभी में छोड़ना है है है, उसका नाम क्या है रहे, मेंटल, मेंटल, ठिट फार टैट सर, बहुत अच्छा है कि आपने, अब उसके जिन्दगी बरबाद हो गई, विश्वनाद, वो मरा हुआ साप नहीं है, भुपकारने वाला साप है, हां, रहमा, रहमा रहमा, हां, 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 सर, गमिशनर ने आपके आरेस्ट के ओडर दियें, सर, सर, आपने जिस कॉंस्टिबल को मारा था, उसने हॉस्पिटल में अपना दम तोड़ दी अपनी खुशी के लिए, अपने स्वार्थ के लिए, और कितने लोगों को मारेगा बता, अरे बता, और कितने लोगों को मारेगा मैंने सोचा था कि ये एक देश का रक्षक है रहा, लेकिन वो मेरी बात नहीं मनी और इसके पास आ गई, इसके लिए कोई भी सजा छोटी होगी अरे ये पागल हो गया है पागल, इसलिए जौब जाने के बाद भी पुलिस इनिफॉर्म बहन के घुम रहा है बाहर रहेगा तो ना जाने कितने लोगों को मारेगा इसलिए इसे अंदर ढालिए, जल्दी इसे अंदर ढालिए ये मेरी बेटी का हत्यारा है, इसे सजा दीजिए सजा दीजिए मैं एक बात बताना चाहता हूँ सर, वो बहुत डिप्रेशन में है सर ये बागल हो गया है सर, जौब जाने के बाद भी इनिफॉर्म पहन के घुमता रहता है इसके बात करने का तरीका पहले खराब था बत्तर हो गया है जब से इसकी जौब गई है, तब से इसमें बहुत सारे निगेटिव चेंजिज़ आए हैं, ये बात सच है सर गवाहों और बयानों के आधार पर इंस्पेक्टर दुर्गा का आचरण बच्पन से ही कुछ अजीब था इसलिए ये आदालत इन्हें मानसिक रोगी मानते हुए इलाज के लिए मानसिक चिकितसाले भेजने का आदेश देती है आखिर में उसको फसा ही दिया आपने, हर बात उसके खिलाप जा रही थी कोट में उसका मुँ देखने लागता, मेरी तो हसी ही नहीं रुक रही थी अब क्या हो गया सर हम उसे फसा नहीं पाए उस कमिशनर ने उसके कैरेक्टर को बीच में रख करके उसे मेंटल बनाकर उसे भांसी से बचा दिया समझ गए तौम हाँ अब क्या करहाँ पस चुप रहो अब तुम बस देखते रहो पस देखते रहो हुआ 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 है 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 कि अब इसका असली ट्रीटमेंट स्टार्ट करो और यह कोमा में सर और मारेंगे तो मर जाएगा यह है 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 देखा तुमने यह मरा नहीं है मरा नहीं अब तक मेंटल आई यह मर कैसे सकता है हां कि स्टार्ट करों कि यह तुक्या कर रहा है तुस्तरे को धार क्यों लगा रहा है इसकी मुझ साफ करेगा क्या है अरे इस पुराने स्टैल को छोड़ कुछ नया सोचो मेरे भाई यह तुक्या कर रहा है चपल की हार लेकर आया है इसके गले में डालेगा कुछ नया कुछ नया सोचो मेरे यार कि इसके कपड़े निगालो भाई यह क्या कह रहे है इसके कपड़े उतारो सर पे टोपी हाथ में लाटी बेल्ट में गन है टोटल पूरी बाड़ी पुलिस से भरी हुई है यही का था ना तुने लेकिन अब तेरी पुलिस पावर सब उतार दी मैंने सब उतार दी मैंने सब फेग दी ले देख देख अब यह सही में मरेगा जैने सर यह सी आई दुर्गा प्रसाद है यह बहुत ही सिंसर इंस्पेक्टर है सॉरी यह कॉमा में चला गया है इसे अब्जर्बरेशन में रखो यह पुलिस इनिफॉर्म पहन लो यह अलवेज बी माई हिरो मसाप मेरा साथ कभी माच छोड़ना कम ओन उठ जाओ सर शी आई साब को होश आगया है गूर्ड रिजल्ट हाँ ट्रीट्मेंट स्थार्ट करो ओके सर्थ सर उठाओ सर जुकाना नहीं मेरा परिवार मेरे बच्चे सोचने वाले नायक नहीं हो तुम पूरी सोसाइटी मेरा परिवार है ऐसा सोचने वाले नायक हो इवारा लीडर पत्याचारों का पदला लेने वाले नायक हो तुम्हारे पास अब मारने का भी हक्त है करत्याच बिर वाले नायक हो कि अपने खिल्टी कि उसे पीना मारे छोड़ दिया बहुत परी कल्थी कि ओ नाना को फोन लगाओ चल्दी चल्दी फोन लगाओ पायुआ आपारिकान के पीछ पला भै भायुआ आपर मारणा लेगा भै भै क्या हो है ए दो ऐ दॉड़ कुछ अजस कुछ का अजस का और दॉड़ का अए यह अजस हो अब क्या करें हम लोग उसे उसे कोर्ट में बुलाकर उसकी अस्तियत पाहर निकाल दूगा आप प्टेंशन बिख लीजे जाओ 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 जल्वी जाओ जाता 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 आप टेंशन मत लीजे मैं हूना यहाँ पर उसे मेरे सामने तो आने दीजे पताता हूं कौन हूं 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 तू मेंटल नहीं है यह प्रूफ करके तुझे फासी नहीं दिलवाई तो मेरा नाम लॉयर विश्वनात नहीं वैसे भी पुलिस को मारने का राइट होता है और तूने मुझे मेंटल साबित करके मेरा यह काम और आसान कर दिया तू लॉयर ने काला कोट पहना हुआ पेवकूफ है मैं क्या हूँ मेरी लॉयर गिरी क्या है अंदर दिखाता हूं तुझे तेरी जबान कैंची की तरह बहुत तेज चलती है ना सोच अगर तेरी जबान ही न रही तो क्या होगा अब दुझे पर ना सोच जढगा लॉब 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 कर दो कर दो है हाँ मैंने क्या किया बदा एक लेड़ी इंस्पक्टर के साथ किया तेरे बेटे ने और उसका मैंने अनकांटर किया उसे पुलिस टेशन में उसे मैंने मारा तो क्या गलत किया बोल उस घलती के लिए मेरी नौकरी छीन ली गई मेरी मासूम बीवी को बेरहमी से मार दिया गया मुझे मेंटल साबित कर दिया गया एं इस उस्तरे से मेरी मूझ काट देता तो मुझे कोई फरक नहीं पड़ता मुझे जूतों का हार पहना देता तो भी कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन तूने मेरे चिसम की खाल मेरे यूनिफॉर्म को जलाने की खलती की तूने सोचा मैं मर जाओंगा नए तभी से तो मैंने जीना सीखा मेरे सर पे तोपी, हाथ में लाठी, बेल्ट में गन रहे या ना रहे ये यूनिफॉर्म सिर्फ मेरे बदन को छू ले तो इसका पावर मेरे नस नस में तोड़ने लगता है देट इस पावर आफ यूनिफॉर्म एए चोरी धोकादड़ी प्रश्टाचार करके हॉस्पिटल से लाखों करोडों कमाए ना और उन गुनाहों को छुपाने के लिए राजनीत में आया पैसे के बदले पैसा जान के बदले जान भूस खाकर तुने नाकाबिल स्टूडेंट्स को आगे बढ़ाया और वो जूटे सर्टिफिकेट्स लेकर डॉक्टर्स, लॉयर्स, इंजीनियर्स, पुलिस की इज़त कमाते पब्लिक इज़त से काम करने वाले राजनेता को चुनती है फाइनली एक बात कहता हूं, सुन ले बड़े-बड़े करोड़पती अरभपती मरते हैं तो पब्लिक को कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन जब तक ग्रेट अब्दुल कलाम जैसे लोगों का दिहानत होता तो पब्लिक रोती है दाट इस लाइफ मेरी बाते सुनने के बाद अगर तुझ में थोड़ी सी भी शर्म बाकी रह गई हो तो मुझे अपनी मौद की वज़ा मत बनाना गुड़ बाइ उसे एज़टिस वापस पागल खाने भेज देने के लिए कोर्ट ने आदेश सुनाया पूरी कहानी सुननी ना तो अब बताओ तुम लोग इस तरफ काकी नड़ा और चीधा गए तो वैज़ा किधर चलना है नहीं नहीं डैडी उनके पास पहले चलते हैं सुनिये जी प्लीज अब मेरी भी इच्छा है कि पहले उनसे जाकर मिलते हैं कि अब कि आयम श्रीनेवास प्रसाद आपके लिए भेजा गया स्पेशल आफिसर मेरी पतनी इंदिरा बेटी भारगवी और बेटा अभीराम आपके बारे में पूरे डिटेल में बताया है इन्हें फाइल सब्मिट करने से पहले मैं खुद एक बार आपसे मिलेना चाहता था अगर आप फिर से पब्लिक सर्देश जोइन कर लेते तो बड़ा अच्छा होता है अभी भी वही कर रहा हूं सर बाहर आकर ओफिशिली यही सही है सर अनफिशिली नो असली युद्धा को युद्धी नहीं करना चाहिए युद्ध करने वालों को त्यार भी करना चाहिए जब आप चले जाएंगे तो सोसाइटी में आपका करेक्टर हमेशा जीवित रहेगा आपकी कहानी सुनकर हजारों लाखों करोडों युद्धा तयार होने चाहिए तब जाकर आपका सपना पूरा होगा सर मैं भी बिल्कुल आपके जैसा ही बनूँगा सर मैं रेडी हो सर C.I. दुर्गा परसाद गुर्फ मेंटल कहलाने वाले ये महाशय अब पागल नहीं है अब ये पूरी तरह से ठीक है और पबलिक डिमांड को देखते हुए उनकी इंडियन पुलिस अकाडेमी में ट्रेनर के रूप में नियुकती के लिए फाइल सब्मिट करता हूँ पापा का रायल सी मा है मा का तेलांगना मैं आध्रा में पैदा हुआ हूँ I'm an Indian sir I'm an Indian sir